नारत जी की ताजा खुसुर खुसुर को मिस्ट ना होने दे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं रासधानी रायपुर में एक बार फिर से गोली चली है नवरातर के दोरान देररात मामुली से विवाद के चलते एक हिस्ट्री सीटर की गोली मार कर हत्या कर दी गई है मामला राजधानी के डीडी नगर थाने का है बुध्वार की देर राद 12 बजे चंगुरा भाटा के पास कमाख्या कोटल के सामने पेट्रोल पम में धर्में सी ठाकुर नाम की युवक ने हिस्ट्री शीटर बुल्थू पाठक को गोली मार दी किसी बाद को लेकर दोनों के बीच पेट्रोल पम में विवाद हुआ था इस दोरान पहले धर्में ठाकुर उसके बेटे पर बुल्थू पाठक ने चाकु से हमला किया जिसके बाद धर्में ठाकुर ने अपने पास रखी पिस्टल से बुल्थू को गोली मार दी गोली मारने के बाद आरोपी ने खुद डीडी नगर ठाने में जाकर इसकी रिपोर्ट दर्ज कराई मामले में डीडी नगर ठाना पुलिस आरोपी को गिरफतार कर उसे पुझताश कर रही है मैं घटना में धर्मेन का बेटा बूरी तरह से घायल है जिसे इलाज के लिए रायपूर के एक नेजी अस्पताल में भरती कराए गया है जहां उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है कल रात तक रिबन पौने बारा बजे डीडी नगर ठाना चेतर में जो बाइपास रोड है वहाँ पे एक प्रांजल पेट्रोल पांप है वहाँ पे एक गोली चलने की बारदा थुई थी जिसमें पुराना हिस्टेटर बुल्टो पाटक की घटना इस्थल पर ही मौत हो गई तो उनके साथ में उनके साले सौरब बंजारी भी थे इसमें जो जाज़ पर से जो बास सामने जो इसमें जिनके द्वारा गोली चलाई गई थी उनका नाम धर्मेंसी है जिनका की मिडिया डिस्टिबिशन का काम है और अपने बेटे के साथ अपनी प्राइबेट ब्रेजा कार में कहीं जा रहे थे और इसमें इनका लाइट को लेके कुछ इवाद हुआ अपस में और इसके बाद बुल्टो पाठक और सौरब भंजारी नोग दोनों ने आकि इ साथी चाकूर भी निकाल लिया इस पर से धर्मेन सिंग ने मौगे पर इनके पास चोंकी लाइसेंसी रिवालवर है जो की दो हजार साथ से इनको अखिल भाठी लाइसेंस मिला हुआ है और इसी से इन्होंने बुल्टो पाठक पे फायर किया और जिसमें ऐसे कि उसकी घटना इस्तल पर ही मौथ हो गई गटना इस्तल से गटना में प्रयूक्त पिस्टल और दो मेकजिन छे जिन्दा राउन और चार उनका एम्टी केस ब्रामद हुआ है साथ ही बुल्टो पाठक और सौरफ बंजारे के कबजे से भी दो धारदर हत्यार ब्रामद किया गया है और फिल्हाल इस प्रकरन में डिरी नगर थाना चेतर में अपराद पंजीबत का रिवेशना मिलिया गया है और इसमें आरुपियों की गिर्पतारी हो गई कबच्ची न्यूस के लिए कैमरामेन राकेश यादो के साथ ममतावानकर की रिपोर्ट